नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल examsabha में। और आज के वीडियो में हम कंटिन्यू कर रहे हैं जो हमारे इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी की सीरीज़ चल रही है उसको। तो अगर आपने हमारे पिछले लेक्चर को नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, ताकि आपको जो है जो ये लेक्चर की सीरीज़ चल रही है उसको समझने में आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि आज के वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपने इसके पहले के वीडियोस को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पे जो एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी नाम से प्लेलिस्ट अवेलेबल है वहाँ पे जाके देख पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये जो है एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की जो सीरीज़ चल रही है उसका लेक्चर नंबर टेन है। तो इसमें हम बात करेंगे आज की कंपोनेंट ऑफ एन Ecosystem, यानी कि जो एक Ecosystem होता है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं उनके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था कि जो आपका Ecosystem होता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो चलिए देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या है एक बार फिर से शॉर्ट में। तो any complete definition of an ecosystem include the biotic as well as abiotic component and the interaction between the two. तो जो आपका बायोटिक कंपोनेंट होता है और जो Abiotic कंपोनेंट होता है, यानी कि जो, अ, सजीव और जो निर्जीव घटक होते हैं उनके बीच में जब इंटरेक्शन होता है तो उससे जो फॉर्मेशन होता है उसको हम Ecosystem बोलते हैं। तो ये हो गई डेफिनेशन। अब हम बात करेंगे कि जो Ecosystem होता है उसके कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं। तो जो Ecosystem है उसके दो मेनली कंपोनेंट होते हैं, पहला है Abiotic फैक्टर और दूसरा है बायोटिक फैक्टर। Abiotic फैक्टर को फिर हम दो, अ, पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला है क्लाइमेटिक फैक्टर। तो जो क्लाइमेट से रिलेटेड फैक्टर होते हैं, जैसे कि आपका रेन हो गया, टेम्परेचर हो गया, लाइट हो गया, विंड हो गया, तो ये सारे जो हैं Abiotic फैक्ट, फैक्टर का जो क्लाइमेट फैक्टर है उसमें आते हैं। दूसरे होते हैं आपके एडेफिक फैक्टर। तो एडेफिक में आपका सॉइल हो गया, उसका पीएच क्या है वो हो गया, मिनरल कौन-कौन से हैं, या फिर उस एरिया की टोपोग्राफी कैसी है। तो इन सभी बातों पे जो है ये बायोटिक फैक्टर डिपेंड करता है। अब बात करेंगे कि बायोटिक फैक्टर में कौन-कौन आते हैं। तो Abiotic फैक्टर में आपके जो भी निर्जीव यानी कि जो भी नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो आती हैं। लेकिन बात करें बायोटिक की, तो बायोटिक में आपके जो, जो भी संजीव हैं या लिविंग जो आपके ऑर्गेनिज्म हैं वो आते हैं। तो इनको हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है प्रोड्यूसर्स, दूसरा है कंज्यूमर्स और तीसरा है डीकम्पोजर। तो प्रोड्यूसर में आपका ग्रीन प्लांट हो गया, ऑटोट्रॉफ हो गया। तो ग्रीन प्लांट जो आपके हरे पौधे होते हैं वो आपके प्रोड्यूसर होते हैं और इनको हम ऑटोट्रॉफ भी बोलते हैं। दूसरा है आपका कंज्यूमर। तो कंज्यूमर में कई सारे आपके लोग होते हैं। पहला प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्सनी, टर्सरी, कहीं कहीं पे आपको क्वाटरनरी भी देखने को मिलेगा। तो इनको हम जो है हेट्रोट्रॉप भी बोलते हैं। तो जितने भी कंज्यूमर है उनको हेट्रोट्रॉप बोलते हैं, प्रोड्यूसर को ऑटोट्रॉप बोलते हैं। लास्ट में आते हैं डीकम्पोजर। डीकम्पोजर में आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, जैसे बैक्टीरिया हो गया, फंजाई हो गया, ये आते हैं। तो इनको हम बोलते हैं सेप्रोट्रॉफ। तो इस तरह से जो है कंपोनेंट ऑफ Ecosystem को हम क्लासीफाई कर पाएंगे। अब बात करेंगे कि Abiotic कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं। तो one of the important component of an ecosystem are abiotic और नॉन लिविंग कंपोनेंट। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि जो Abiotic कंपोनेंट होते हैं वो नॉन लिविंग कंपोनेंट होते हैं। Abiotic factor are usually the most important determinants of where and how will an organism exist in its environment. तो ये जो है आपका डिसाइड करते हैं कि जो एनवायरनमेंट डेवलप हो रहा है उसमें कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म रहेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो रेगिस्तान वाला एरिया होता है वहाँ पे ऊँट पाए जाते हैं, घने जंगल होंगे तो वहाँ पे दूसरे जानवर पाए जाएंगे। तो ये जो है Abiotic कंपोनेंट का ही रोल होता है कि वो डिसाइड करते हैं कि वहाँ पे कौन-कौन से जो है बायोटिक कंपोनेंट पाए जाएंगे। अब एग्जाम्पल के लिए इसके हैं वाटर हो गया, एटमॉस्फेयर हो गया, टेम्परेचर, सॉइल, सनलाइट और विंड। उसके बाद जो आपका दूसरा कंपोनेंट हमने बताया था वो था बायोटिक। तो इनको हम डिटेल में जान रहे हैं। तो बायोटिक कंपोनेंट क्या होता है? द बायोलॉजिकल और biotic component of an ecosystem interact in an abiotic background. तो ये जो आपके बायोटिक कंपोनेंट हैं, ये जो है सजीव घटक हैं, ये जो है आपके जो Ecosystem का जो बैकग्राउंड होता है जिसको Abiotic कंपोनेंट बोलते हैं, तो Abiotic कंपोनेंट के बैकग्राउंड में ये जो है आपस में इंटरेक्शन करते हैं। और इसमें कौन-कौन आते हैं? तो इसमें आपका प्रोड्यूसर आते हैं जिनको ऑटोट्रॉफ बोलते हैं, फिर आपका कंज्यूमर आते हैं जिनको हम हेट्रोट्रॉफ बोलते हैं, और लास्ट में आपके डीकम्पोजर आते हैं जिनको सेप्रोट्रॉफ बोलते हैं। इनके बारे में हमने ऊपर भी जाना था। अब बात करेंगे organism basically green plant, certain bacteria and algae that in the presence of sunlight can synthesize their own food from simple inorganic substance are called producer. तो प्रोड्यूसर कौन होते हैं? तो जो भी आपके ग्रीन प्लांट हो गए, हरे पौधे हो गए, या फिर कुछ बैक्टीरिया और एल्गी भी होते हैं जो अपना भोजन जो है सूरज की किरणों में या सनलाइट में जो है खुद बना लेते हैं, तो उनको हम जो है ऑटोट्रॉफ या फिर प्रोड्यूसर बोलते हैं। और इनको जो है प्राइमरी प्रोड्यूसर भी कहा जाता है। उसके बाद आती है बारी all other organism that are unable to make their own food depend on other organism for food to meet their energy needs for survival are called heterotrophs और फैगोट्रॉफ और कंज्यूमर। तो वो सभी ऑर्गेनिज्म जो अपने फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं, जिनको हम प्रोड्यूसर बोलते हैं, तो जो डिपेंड करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, हेट्रोट्रॉफ या कंज्यूमर। तो हेट्रोट्रॉफ या कंज्यूमर जो है अपने फूड के लिए ऑटोट्रॉफ या फिर प्रोड्यूसर पे डिपेंड करते हैं। तो इसके एग्जाम्पल कुछ हैं, जैसे कि आपके जो भी जंगली जानवर हो गए या फिर जो आपका ह्यूमन हो गया, तो ये सभी जो है हेट्रोट्रॉफ की कैटेगरी में आते हैं। हेट्रोट्रॉफ का एक दूसरा नाम फैगोट्रॉफ भी है, जो जो आपको ध्यान में रखना है। अब बात करें both the consumer and producer complete their life cycle and new generation of population develops while the old one dies. तो जो कंज्यूमर और प्रोड्यूसर होते हैं दोनों में एक लाइफ साइकिल पाई जाती है और नई जनरेशन का जो है आना हो देखा जाता है। उसके साथ ही साथ जब एक मर जाता है तो दूसरे का जन्म होता है, तो ये जो है लाइफ साइकिल चलती रहती है। The dead organic matter is continuously decomposed and continuously cycled. और उनके मरने के बाद जो उनका ऑर्गेनिक मैटर होता है उनकी बॉडी का, वो डिकम्पोज होता है और कंटिन्यूसली जो है इसका साइकिल चलता रहता है। Fragments of decomposing organic matter is called detritus. अब जो आपका जो फ्रेगमेंट होता है जो डिकम्पोज होने के बाद बचता है उसको हम डेट्रियस बोलते हैं। तो ये टर्म आपको ध्यान में रखनी है कि डेट्रियस क्या होता है। उसके बाद है certain fungi and bacteria which are responsible for the decomposition are very critical and important and are called decomposer और सेप्रोट्रॉफ और रिड्यूसर। तो कुछ फंजाई और बैक्टीरिया आपके ऐसे भी होते हैं जो डिकम्पोजिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जो आपकी डेड बॉडीज होती है उनका डिकम्पोजिशन के लिए वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो उनको हम डिकम्पोजर या फिर सेप्रोट्रॉफ बोलते हैं या फिर रेड्यूसर भी बोलते हैं। तो तीन आपको नाम याद रखने हैं, पहला है प्रोड्यूसर या ऑटोट्रॉफ, दूसरा है कंज्यूमर या हेट्रो आपका हेट्रोट्रॉफ, और तीसरा है लास्ट है आपका डिकम्पोजर या फिर सेप्रोट्रॉफ। उसके अलावा कुछ कैटेगरीज ऐसी होती हैं, certain decomposer are also called scavenger. तो कुछ डिकम्पोजर को हम जो है स्कैवेंजर भी बोलते हैं। Some animal such as earthworm, soil inhabiting nematodes and arthropods are also detritus feeder and also called detrivores. तो ये जो है कुछ और आपके एग्जाम्पल यहाँ पे दिए हुए हैं। They also contribute to the breaking down of organic matter. Water, CO2, phosphate and a number of organic compound are largely the by product of organic organism activity on dead organism. तो ये जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनको हम डिकम्पोजर बोलते हैं, तो ये क्या करते हैं कि जो डेड बॉडीज होती हैं उसमें water, C O two, phosphate and जो डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनका जो लाइफ साइकिल होता है उसको वो चलाने के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये जो है आपको ध्यान में रखना है। अब बात कर लेते हैं जल्दी जल्दी ट्रॉफिक लेवल क्या होता है। तो trophic level ecosystem is a basic unit. तो Eco, Ecosystem जो है आपका एक बेसिक यूनिट है where complex natural communities obtain their food from plant through one two three और फोर स्टेप तो जो भी आपके जो नेचुरल कम्युनिटी में जो आपके कंज्यूमर पाए जाते हैं, वो अपने फूड के लिए जो है डायरेक्टली प्लांट पे डिपेंडेंट हो सकते हैं या फिर इनडायरेक्टली भी हो सकते हैं। तो ये जो है कई लेवल में आपको देखने को मिलेगा। कई लोग जो है वन लेवल पे होते हैं, कई लोग टू लेवल पे होते हैं, कई लोग थ्री लेवल पे होते हैं। तो उसके आधार पे इनको ट्रॉफिक लेवल में जो है बांटा जाता है। अब क्या बात करते हैं कि जो ट्रॉपिक लेवल होते हैं वो कितने तरह के होते हैं। तो इसमें आपके तीन, चार, पाँच, ये तीन तरह के लेवल आपको देखने को मिलते हैं। तो तीन लेवल का या चार लेवल का या पाँच लेवल का। तो जो सबसे लार्जेस्ट आपका जो लेवल है उसकी बात कर लेते हैं, जो आपको यूनिवर्सली देखने को मिलेगा। तो इसमें जो है आपका ट्रॉपिक लेवल वन पे आपको ग्रीन प्लांट देखने को मिलेंगे और ये जो है आपके प्रोड्यूसर कहलाते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया था, इनको ऑटोट्रॉप बोलते हैं। तो ये जो है ट्रॉपिक लेवल वन पे आते हैं और ये जो है सबके फूड की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। उसके बाद आपके आते हैं हेट्रोट्रॉफ, इसमें आपके हर्बीवोर आ गए। हर्बीवोर मतलब शाकाहारी, ये जो है ट्रॉपिक लेवल टू पे आते हैं। फिर आपके कार्निवोर जो हर्बीवोर को खाते हैं, ये जो है आपके सेकेंडरी कंज्यूमर हैं और ये ट्रॉपिक लेवल थ्री पे आते हैं। उसके अलावा कार्निवोर हो गया आपके टर्शरी कंज्यूमर, ये ट्रॉपिक लेवल फोर में आते हैं। फिर है लास्ट है आपका टॉप कार्निवोर, जिनको हम बोलते हैं क्वाटरनरी कंज्यूमर, और ये ट्रॉपिक लेवल फाइव में आते हैं। तो इस तरह से जो है आपका ट्रॉपिक लेवल बनता है। इस इस ट्रॉपिक लेवल में आपका जो है आपको एक से पाँच तक दिखाया गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हमेशा एक से पाँच तक हो, कभी-कभी ये चार या तीन का भी हो सकता है, जब आपके हेट्रोट्रॉप में जो है एक या दो हों। उसके बाद क्या है कि दस energy always flow through trophic level. तो इस तरह से जो है आपकी एनर्जी जो है फ्लो होती है। तो आज के वीडियो में हमने काफ़ी कुछ जान लिया है। तो अगले आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि मैनग्रोव्स क्या होते हैं, उनके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।